हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका YouTube channel the secret of investing में। दोस्तों, पिछले हफ्ते से हम लोग देख रहे हैं कि मार्केट में लगातार गिरावट जारी थी, तो बहुत सारे स्टॉक आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड दिखने को मिल गए हैं। 20-30% का करेक्शन आप लोगों को काफ़ी अच्छे स्टॉक्स में देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों, अभी तक अगर आप लोगों ने इन्वेस्टमेंट नहीं करी है या फिर आपके पास फंड है और आप लोग इन्वेस्ट करना चाहते हैं, दोस्तों यहाँ पे आपके लिए बहुत अच्छा मौका मिल रहा है। इस वीडियो में हम लोग एक ऐसे ही स्टॉक के बारे में बातचीत करने वाले हैं जो कि अपने ऊपर के लेवल से बहुत ज़्यादा करेक्ट हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले अगर हम लोग मार्केट की बात कर लें तो आप लोग देख रहे हैं आज के दिन काफ़ी दिनों बाद यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी खासी रैली देखने को मिल रही है। पहले गैप अप ओपनिंग आपको देखने को मिली, उसके बाद लगातार यहाँ पे आप लोगों को जो मार्केट है वो कंसोलिडेट करती हुई नजर आई, जो कि एक पॉजिटिव साइन हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिला। मार्केट में ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा निगेटिव साइन आपको देखने को मिल रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा निगेटिव सेगमेंट बनते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे एक अच्छी न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी कि आज के दिन काफ़ी बढ़िया रैली मार्केट ने दिखाई है। पिछले पाँच दिनों से देख रहे हैं लगातार गिरावट जारी है, 216 पॉइंट की गिरावट निफ्टी में आपको देखने को मिलेगी। अगर हम लोग एक महीने की बात करें तो कोई यहाँ पे सीन चेंज नहीं होगा, लगातार गिरावट जारी है चार परसेंट के आसपास की पिछले एक महीने से यहाँ पे गिरावट हो चुकी है। और जो बेहतरीन स्टॉक है वहाँ पे आपको ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिल चुकी है। यहाँ पे हम लोग दोस्तों बात करने वाले हैं aarti drug stock के बारे में। आप लोग देख रहे हैं आज के दिन लगभग एक परसेंट के आसपास की तेजी इस स्टॉक में बनती हुई नजर आ रही है। पिछले पाँच दिन की बात करें तो दोस्तों माइनस चार परसेंट की रिटर्न। वहीं अगर हम लोग बात करें पिछले एक महीने की तो दोस्तों आप लोग देखेंगे माइनस दस परसेंट की रिटर्न। और अगर हम लोग बात करें पिछले छः महीने की तो बत्तीस परसेंट से भी ज़्यादा के निगेटिव रिटर्न इस स्टॉक ने डिलीवर करके दिखाया है। मई में चौदह मई को इस स्टॉक ने हाई लगाया था लगभग एट फोर्टी वन रुपीज़ का, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे फिफ्टी वीक हाई, और वहाँ से कंटिन्यूअस इस स्टॉक ने आपको फॉल करके दिखाया है। अब दोस्तों एकदम बॉटम के लेवल पे आपको स्टॉक आता हुआ नजर आ रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे कंटिन्यूअसली यहाँ पे गिरावट जारी है। और अब आप लोगों को यहाँ पे बहुत ही नीचे के लेवल पे ये स्टॉक देखने को मिल रहा है। लास्ट टाइम की बात करें तो ये स्टॉक यहाँ पे आपको देखने को मिला था लगभग अगस्त में, 2020 के अगस्त में, और यहाँ पे आप लोगों को वापस से उन्हीं लेवल्स पे ये स्टॉक आता हुआ नजर आ रहा है। मतलब कि जो पूरे रैली थी इसकी लगभग एक साल के आसपास की, वहाँ से इसने पूरा जो है स्पॉइल आउट हो चुकी है वो रैली। और अगर आप लोग अभी भी इन्वेस्टमेंट करेंगे तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि अगर जिन इन्वेस्टर ने एक साल पहले इन्वेस्ट किया है अगस्त के बाद, तो वो अभी भी लॉस में है। लेकिन दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे अच्छा मौका मिल रहा है इस स्टॉक में खरीदारी करने का। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि कल ही इस स्टॉक में काफ़ी अच्छा खासा रैली आने वाली है, लेकिन लॉन्ग टर्म के सिनेरियो से ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन आपको देखने को मिलता है। हम लोगों को पता है पिछले कई सालों से इस स्टॉक का परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। देख सकते हैं आप लोग कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ पिछले दस सालों से 28% की है, पिछले पाँच सालों से बत्तीस परसेंट की है, पिछले तीन सालों से पचास परसेंट के सी ए जी आर से यहाँ पे कंपनी का प्रॉफिट जो है वो बढ़ता जा रहा है। स्टॉक ने भी हमेशा ही आउटस्टैंडिंग परफॉर्म करके दिखाया है। पिछले दस सालों से लगातार 48% के सी ए जी आर से रिटर्न दिए हैं, पिछले पाँच सालों से 26% के सी ए जी आर से रिटर्न डिलीवर करके दिखाए हैं और पिछले तीन सालों से 55 परसेंट के सीएजीआर से। तो हम लोगों को पता है कंपनी बहुत ही बेहतरीन है, लगातार ग्रोथ दिखा रही है, साथ ही साथ स्टॉक ने भी हम लोगों को रिटर्न परफॉर्म करके दिखाया है। देख सकते हैं फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री अगर रिटर्न इक्विटी इतनी शानदार रखती है तो हम लोगों को पता है इस स्टॉक में आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिल सकती है। अगर हम लोग बात करें डेप्थ की तो आप लोग देख सकते हैं फोर करोड़ के आसपास कंपनी के ऊपर डेप्थ है और 839 करोड़ का यहाँ पे आपको जो रिजर्व मौजूद होता हुआ नजर आएगा। तो कंपनी आगे चल के नए प्लांट्स बना सकती है, नए मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स बनाती हुई नजर आ सकती है, साथ ही साथ अपना जो डेप्थ है वो पूरा का पूरा रिड्यूस करती हुई नजर आ सकती है, वो पूरी तरीके से डेप्थ फ्री कंपनी आपको यहाँ पे देखने को मिल सकती है। तो एक और काफ़ी अच्छा साइन आने वाले टाइम में इसमें देखने को मिल सकता है। जो गिरावट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। जो प्रमोटर्स हैं वो आपको यहाँ पे लगातार जो है बिकवाली करते हुए नजर आएंगे। देख सकते हैं मार्च क्वार्टर में 60.20% का स्टेक, फिर 60.14 और सितंबर में 60.12। साथ ही साथ आप लोग देखेंगे एफ I ने भी यहाँ पे दबा के सेलिंग करी है। 2.99% का स्टेक था जो कि घटा के 2.57% कर दिया और 2.21% इस क्वार्टर में देखने को मिला। मतलब कि प्रमोटर और साथ ही साथ फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर भी यहाँ पे दोनों तरफ से बिकवाली आपको देखने को मिल रही है। थोड़ी सी बाइंग आपको आती हुई नजर आएगी डी I Is की तरफ से, साथ ही साथ रिटेल इन्वेस्टर की तरफ से। यहाँ पे देख सकते हैं 1.76 से 2.12% का स्टेक हो चुका है और 35 से 35.55% का स्टेक हो चुका है। तो दोनों ही तरफ से आप लोगों को यहाँ पे जो है थोड़ी बहुत खरीदारी होती हुई नजर आ रही है। लेकिन लॉन्ग टर्म के सिनेरियो से हम लोगों को पता है कंपनी ओवरऑल काफ़ी बेहतरीन है। अगर हम लोग यहाँ पे देखें प्राइस टू अर्निंग रेशियो 22 के आसपास ट्रेड करता हुआ हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। एक फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री काफ़ी लोअर वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रही है। अगर हम लोग दूसरी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री देखें तो शेयर देखें तो आपको काफ़ी ज़्यादा high price to earning ratio पर ट्रेड करते हुए नजर आएंगे। जैसे डेविस लैब देख सकते हैं 59 के पे है, ग्लैंड फार्मा 53 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे है। वहीं साथ ही साथ देख सकते हैं हाइकल 33 के आसपास है और यहाँ पे सिप्ला मेडिकेयर 132 के प्राइस टू अर्निंग रेशियो पर ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो काफ़ी ज़्यादा लोअर वैल्यूएशन पे ये स्टॉक आपको यहाँ पे मिलता हुआ नजर आएगा और दूसरे फार्मास्यूटिकल स्टॉक से काफ़ी बेहतरीन रिटर्न देने वाली कंपनी है। 48% के सीएजीआर से पिछले 10 सालों से लगातार रिटर्न दे रही है, जो कि अभी तक दूसरे कंपनियां यहाँ पे आपको दिखाती हुई नजर नहीं आ रही हैं। तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के पीरियड से ये स्टॉक आपको काफ़ी ज़्यादा लोअर वैल्यूएशन पे ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे कोई भी रेड सिग्नल देखने को नहीं मिलेगा। और दूसरी एक बात आपको देखने को मिलेगा, ये प्रॉफिट बुकिंग भी आपको बहुत ऊपर के लेवल से देखने को मिली है। अगर हम लोग थोड़ा सा लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न देखें तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 20 मार्च 2020 में स्टॉक का प्राइस 122 रुपीज़ के आसपास का था और हाई देख सकते हैं 841 के आसपास लगता हुआ हम लोगों को नजर आया बहुत ही जल्द। तो यहाँ पे जब कोई स्टॉक एक रुपए का 8 गुना कर देता है, 7 गुना कर देता है, तो दोस्तों वहां पे आप लोगों को देखने को मिलता है कि बहुत जोर से प्रॉफिट बुकिंग भी आती है। बहुत ही ज़्यादा हाई वैल्यूएशन पे वो स्टॉक चला जाता है और वहाँ पे जो बड़े प्रमोटर्स होते हैं, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर होते हैं, वो यहाँ पे प्रॉफिट बुक करते हैं और स्टॉक को यहाँ पे लगातार हम लोगों को गिरावट देखने को मिल जाती है। दोस्तों यहाँ पे वही होता हुआ हम लोगों को नजर आ रहा है, देख सकते हैं कंटिन्यूअस यहाँ पे गिरावट आपको देखने को मिल रही है और यहाँ पे काफ़ी अच्छा मौका मिल रहा है आप लोगों को खरीदारी करने का, क्योंकि स्टॉक भी कभी भी ऐसे वन वे रैली नहीं दिखाता, वो हमेशा जाएगा, फिर थोड़ा सा बहुत नीचे आता है, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे, ऐसे ही आपको मार्केट चलती हुई नजर आती है। दोस्तों काफ़ी अच्छा मौका मिलता है जब भी किसी अच्छे स्टॉक्स में आपको थोड़ी बहुत गिरावट मिले तो आप लोग जरूर उन स्टॉक्स में खरीदारी करके रखा करिए। जिन भी इन्वेस्टर ने अगर इसको बहुत ही ऊपर के लेवल पे ले लिया है तो ज़्यादा घबराने की बात नहीं है। अगर आप लोग एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो दोस्तों आप लोगों को ज़रूर इस स्टॉक को होल्ड करना चाहिए, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं वापस से जो कोविड की न्यू वेरिएंट आ रही है उसके चलते फार्मास्यूटिकल स्टॉक्स में यहाँ पे हम लोगों को रैली देखने को मिल रही है। आने वाले टाइम में ये स्टॉक भी आपको काफ़ी अच्छी खासी रैली दिखाता हुआ नजर आ सकता है। दूसरे जो फंड हैं, दूसरे जो स्टॉक्स हैं, दूसरे जो सेक्टर हैं, वहाँ का पैसा वापस से आपको सेफ जोन में देखने को मिल रहा है, जो कि है फार्मास्यूटिकल स्टॉक। क्योंकि आप लोगों को पता है लास्ट कोविड में यही हुआ था, जब कोविड आया था तो केवल और केवल फार्मा सेट सेक्टर जो था वो काफ़ी तेज़ी से भागता हुआ नजर आ रहा था और दूसरे सेक्टर लगातार गिरते हुए नजर आ रहे थे। वही सिचुएशन यहाँ पे आपको बनती हुई नजर आ रही है। जितना भी मार्केट में निगेटिव सेंटीमेंट है वो केवल और केवल न्यू वेरिएंट के चक्कर में है और आप लोगों को वापस से ये चीज़ होती हुई नजर आ रही है। तो डेफिनेटली यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा बहुत होल्ड करना चाहिए। अगर आप लोगों ने यहाँ पे एग्जिट कर दिया तो दोस्तों आप लोग काफ़ी ज़्यादा लॉस में एग्जिट करेंगे, इसलिए लॉन्ग टाइम पीरियड के लिए हमेशा किसी और स्टॉक को लिया करिए और साथ ही साथ इस स्टॉक को भी आप लोग होल्ड करके चल सकते हैं। बहुत ही जल्द आपको ये काफ़ी अच्छे खासे मुनाफे में जाती हुई नजर आएगी। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को SBICRE कर सकते हैं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।